Hi guys, welcome back to tummy khush kitchen and happy navratri to all of you. आज हम बनाने जा रहे हैं नवरात्रि स्पेशल ये टिक्कियाँ जो कि हमने मूंगफली और साबूदाने से बनाई हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं ये, और इसमें हमने ना तो कुटु के आटे का यूज़ किया है और ना ही सिंगाड़े के आटे का यूज़ किया है। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत है हमें इसे बनाने के लिए। तो यहाँ सबसे पहले मैंने लिए हैं चार से पाँच उबले हुए आलू और एक बड़ी कटोरी मैंने मूंगफली का दाना लिया है जिसे मैंने बिना घी के भून लिया था। और उसी कटोरी से मैंने ये साबूदाना लिया है जिसे मैंने चार से पाँच घंटे के लिए भिगा दिया था और उसके बाद इसको अच्छे से सुखा दिया था कपड़े की हेल्प से। और मैंने लिया है थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा सेंधा नमक स्वाद अनुसार, हरा धनिया बारीक कटा हुआ, हरी मिर्च बारीक कटी हुई, बस। और किसी सामान की ज़रूरत नहीं है हमें इसे बनाने के लिए। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, ये जो मूंगफली के दाने हमने भून कर रखे थे ना, हम इसको पीस लेंगे। अब इसको किसी मिक्सी के पोट में डालकर इसको, अ, पीस लीजिए। पर याद रखें, अगर आप मिक्सी एक साथ चलाएंगे तो ये जो मूंगफली का दाना है ये ऑयल छोड़ देगा और उससे क्या होगा, वो बटर बन जाएगा, आपको फाइन पाउडर नहीं मिलेगा। आपको बार-बार मिक्सी रोकनी है और बार-बार चलानी है, तभी आपको फाइन पाउडर मिलेगा, वरना बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। और देखिए ये मैंने बना लिया है और ये आपको बिल्कुल ऐसा ही पीसना है। और एक और ज़रूरी पॉइंट, आपको मूंगफली का दाना गरम बिल्कुल भी नहीं पीसना है, उससे भी बटर बहुत जल्दी निकल जाता है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की ओर। उसमें मैंने क्या किया, सबसे पहले जो बॉइल्ड पोटैटोज़ थे, आलू थे, उसको मैंने मैश कर लिया। उसके बाद जो हमने साबूदाना, अ, भिगा कर रखा था वो भी मैंने इसमें मिक्स कर दिया है। और बारीक कटी हुई हरी मिर्च भी इसमें मिक्स कर दीजिए। और ये सेंधा नमक, नमक आप स्वाद अनुसार ले सकते हैं। और हरा धनिया भी इसमें डाल दीजिए। और रेड मिर्च का पाउडर, ये आप कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। और उसके बाद जो हमने मूंगफली का आटा बनाया था वो भी इसमें डाल दीजिए। ये ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि हमने यहाँ ना तो कुटु के आटे का यूज़ किया है और ना सिंगाड़े के आटे का। और अब आपको ये हल्के हाथों से मिक्स करना है मिक्सचर। अगर आपका ये मिक्सचर थोड़ा सा गीला रह जाता है तो आप इसमें थोड़ा सा और मूंगफली का आटा ऐड कर सकते हैं, क्योंकि अगर मिक्सचर गीला होगा तो टिक्कियाँ ज़्यादा अच्छी नहीं बनती हैं। ये देखिए, ये मैंने रेडी कर लिया है ये मिक्सचर। चलिए बनाते हैं अब इसकी टिक्कियाँ। यहाँ इस मिक्सचर से मैंने बारह टिक्की बनाई है, पर आप अगर छोटी या बड़ी टिक्कियाँ बना रहे हैं तो उसी के अकॉर्डिंग आपकी टिक्कियों की क्वांटिटी होगी। और ये देखिए, ये मैंने टिक्की बना ली है। आप इसको कटलेट की शेप में भी बना सकते हैं। और ख़ास बात क्या है, इसमें हमने ना तो कुट्टू के आटे का यूज़ किया है ना सिंगाड़े का आटे का, तो ये बिल्कुल भी नुकसान नहीं करेंगी। और ये देखिए, ये मैंने सारी की सारी टिक्की बना ली है व्रत की। चलिए करते हैं अब इसको फ्राई।
फ्राई के लिए मैंने क्या करा, एक कढ़ाई ली है और उसमें ऑयल डालकर उसको गर्म कर लिया है। ऑयल आपको मीडियम हॉट चाहिए। उसके बाद आपको एक एक करके ही इसमें टिक्की डालनी है, जैसे कि एक मैंने डाली है और वो जब थोड़ी सी सिक गई उसके बाद ही मैंने दूसरी टिक्की इसके अंदर डाली है, क्योंकि इसमें साबूदाना है, साबूदाने की वजह से टिक्कियाँ फट सकती हैं। उसके बाद आप इसको स्लो गैस पे या मीडियम गैस पे आराम से सेक सकते हैं, जिससे कि ये क्रिस्पी हो। और ये देखिए, जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाए तो ये इंडिकेशन है कि आपकी टिक्की सिककर बिल्कुल रेडी है। बस आपको ये चीज़ का ध्यान रखना है, आपको एक साथ बहुत सारी टिक्कियाँ बिल्कुल भी नहीं सेकनी है, वरना क्या होगा, वो फट जाएंगी। और ये देखिए, ये मैंने दो टिक्कियाँ सेक ली हैं और ये कितनी ज़्यादा क्रिस्पी लग रही हैं, आपको देखने से ही पता लग रहा होगा। चलिए मैं आपको और बनाकर दिखाती हूँ। और याद रहे, टिक्की डालते टाइम ये जो ऑयल है वो मीडियम हॉट होना चाहिए, ना तो ये ज़्यादा ठंडा होना चाहिए ना ये ज़्यादा गर्म होना चाहिए। उससे क्या होगा, आपकी टिक्की या तो जल सकती हैं या फिर फट सकती हैं। तो ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि आपका ये ऑयल मीडियम हॉट होना चाहिए। और ये लीजिए, मैंने सारी की सारी टिक्की फ्राई कर ली थी और आप देखिए इनमें से एक भी टिक्की ना तो फटी है और ना उसमें ऑयल भरा है, बिल्कुल ड्राई लग रही है ना ये टिक्कियाँ। आप भी इसी तरह बनाइएगा, आपकी भी इसी तरह से बनेंगी ये टिक्कियाँ। बस अब आप इसको सर्व कर दीजिए चटनी, सॉल्ट और दही के साथ। बहुत ज़्यादा यम्मी लगेंगी आपको कि आप नॉर्मल डेज में भी इसको बनाकर खाएंगे। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे do like this video and subscribe to my channel. ऐसी ही और रेसिपी देखने के लिए बनाइए अपने घर और खिलाइए सबको ये navratri special टिक्कियाँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।